Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, मैं डेली बेसिस पे आप सबको प्रैक्टिस करा रही हूँ, जैसा कि मध्य प्रदेश वर्ग two, UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC tre4, सभी के लिए ये डेली बेसिस पे प्रैक्टिस है। ये सभी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और जैसे ये ख़त्म होता है मैं आपको एक ऐसे ढंग से प्रिपरेशन कराऊंगी जिस प्रकार से लेंदी लेंदी क्वेश्चंस पूछता है। भले ही एक वीडियो में दस ही क्वेश्चंस होगा, लेकिन मैं आपको अच्छे से कराऊंगी। बस मेरे साथ डेली बेसिस पे बने रहिए। और दोस्तों, जैसे कि आप सोचते हैं कि फॉर्म फार्म आ जाए तब मैं पढ़ूंगा, और उस समय आपको एक दो महीना टाइम ही रहता है, तो आप सोचते हैं मेरा सिलेक्शन हो जाए। नहीं दोस्तों, जो हमेशा से लगा रहा है, ठीक है, जो भी इसमें प्रिपरेशन कर रहा होगा कोई ना कोई काम एक्स्ट्रा अवश्य करता होगा जिसके पास टाइम नहीं होगा। बट आप डेली बेसिस पे ही जो तीन चार घंटा आप निकालेंगे अपने लिए, वही आपके लिए काफ़ी होगा। बट आप सोचेंगे कि मैं एक दिन दस घंटा पढ़ के एक हफ्ता न पढ़ूँ, तो ये आपके लिए कारगर नहीं होगा। लगातार यानी कंटिन्यूटी में जो शक्ति है वो किसी चीज़ में नहीं है। कंटिन्यूटी यानी लगातार थोड़ा थोड़ा बूंद बूंद करके तालाब भरता है, इसलिए आप कंटिन्यू बनाए रखिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? How many times does a healthy adult breathe in one minute? दोस्तों, एक मिनट में एक एडल्ट यानी वयस्क व्यक्ति जो है सोलह से बीस बार सांस लेता है। जैसा कि एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति सोलह से बीस बार सांस लेता है, लेकिन जब आप कोई एक्टिविटी करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, उस कंडीशन में आप चालीस से पचास पर मिनट सांस लेते हैं। लेकिन जब आप प्रशिक्षित हो जाते हैं, एक्टिविटी करते करते प्रशिक्षित व्यक्ति हो जाते हैं, उस दौरान आपका जो सांस का काउंट होता है प्रति मिनट कम हो जाता है। रिलैक्सेशन मोड में आप सांस लेते हैं आठ से दस बार। आपकी सांस की काउंट जितना ही अच्छा होगा, आराम आराम से सांस लेंगे, उतना ही आप स्वस्थ माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, ओलंपिक में भारत में बास्केटबॉल स्पर्धा में कब भाग लिया? In which Olympic did Indian India participate in basketball? तो दोस्तों, भारत ने बास्केटबॉल में भाग लिया उन्नीस सौ अस्सी मास्को ओलंपिक में। लेकिन जब पूछेगा कि बास्केटबॉल ओलंपिक में कब शामिल किया गया पुरुषों का, तो उन्नीस सौ छत्तीस बर्लिन ओलंपिक में और एशियन गेम में उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। ठीक है, एंड आपको याद रखना है, फुटबॉल उन्नीस सौ आठ में लंदन ओलंपिक में ओलंपिक में शामिल हुआ और एशियाई खेल में उन्नीस सौ इक्यावन में। कौन सा गेम किस ओलंपिक, कौन सा गेम ओलंपिक में कब शामिल हुआ है, इसके, इस पर मैं भी डिटेल में वीडियो बना चुकी हूँ, आप जरूर जाके देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, बैक स्ट्रोक का संबंध किससे है? तो दोस्तों back stroke, back stroke, back stroke, breast stroke, butterfly, free style, ये सभी चार जो है तैराकी की शैलियाँ हैं, ठीक है, स्विमिंग की शैलियाँ हैं। इसमें से सबसे फास्ट फ्री स्टाइल होता है, उसके बाद बटरफ्लाई, फिर बैक स्ट्रोक, लास्ट में ब्रेस्ट स्ट्रोक सबसे स्लो होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, 200 मीटर की दौड़ में धावक को क्या दिया जाता है? तो दोस्तों जैसे कि 400 मीटर में फुल स्ट्रैगर दिया जाता है, तो 200 मीटर की दौड़ में हाफ स्ट्रैगर दिया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम फुटबॉल खिलाड़ी का नाम है। Name of the first football player to receive Arjun award. तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम खिलाड़ी का नाम है पीके बनर्जी, ठीक है, पीके बनर्जी। उन्हें यह पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ में प्रदान किया गया और उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ तिरसठ में यह पुरस्कार क्रमशः तुलसी बलराम एवं चुन्नी गोस्वामी को दिया गया, ठीक है। लगातार इकसठ में पीके बनर्जी, बासठ में आपको तुलसी बलराम को, उन्नीस सौ तिरसठ में चुन्नी गोस्वामी, ये सभी फुटबॉल खिलाड़ी हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पे आपको मिलान करना है दोस्तों। यहाँ पे आपको देखना है doctor B C Roy trophy किससे रिलेटेड है, तो doctor B C Roy trophy football से संबंधित है, तो वन का वन ही हो जाएगा, ठीक है, वन का वन ही हो जाएगा। And lady Ratan Tata trophy आपको पता है कि महिला हॉकी से संबंधित है, ठीक है, तो बी का टू हो जाएगा। कुछ बिहार ट्रॉफी जो है आपका क्रिकेट से है, सी का थ्री हो जाएगा। विलियम जोन्स कप बास्केटबॉल से है, तो डी का फोर हो जाएगा। यहाँ पे जो बीसी राय ट्रॉफी है फुटबॉल से है, यदि बीसी गुप्ता ट्रॉफी होता है तो बास्केटबॉल से होता। इस प्रकार ये लाइन से दिया हुआ है, A B C D one two three four, सबका मिला मिलाया, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि रक्तचाप उपचार के लिए सबसे ज़्यादा कौन सा आसन कारगर है? Which asana is most effective for blood pressure treatment? तो दोस्तों इसमें आपका होता है शवासन, जो सभी आसन करने के बाद किया जाता है। इससे नाड़ी संस्थान मजबूत होता है, हाई ब्लड प्रेशर पर नियंत्रण होता है एंड मानसिक तनाव से छुटकारा मिलता है शवासन करने से।
क्वेश्चन नंबर एट है, बिना सामाजिक संपर्क के पारस्परिक प्रभाव को क्या कहते हैं? Interaction without social contact is called. जैसा कि प्रतियोगिता यानी कंपटीशन, सहयोग यानी कि कंपैरिजन एंड संघर्ष यानी कि कॉन्फ्लिक्ट। इन तीनों में सामाजिक संपर्क आवश्यक होता है, बट विनिमय आपका ऐसा है कि बिना सामाजिक संपर्क का संभव है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दूसरों की उपस्थिति के कारण सकारात्मक प्रभाव को क्या कहते हैं? The positive effect caused by the present of other is called. तो दोस्तों इसे हम कहते हैं सामाजिक सम्मान देना। दूसरों की उपस्थिति के कारण अगर सकारात्मक प्रभाव होता है तो हम कहते हैं कि सामाजिक सम्मान मिल रहा है, अगर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा तो सामाजिक सम्मान नहीं मिल रहा है। एथलीटों के सामाजिक सम्मान देकर सामाजिक व्यवस्था में प्रतिस्पर्धाएं करवाकर हम प्रेरणादायक स्तर को बढ़ावा दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने स्वास्थ्य के निम्न भाग बताए हैं। The World Health Organization has describe the following parts of health. दोस्तों हेल्थ जो है इसको चार भागों में बांटा गया है, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक। लेकिन विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसको चार भागों में बांटा है, शारीरिक, मानसिक और तीन भागों में बांटा है, शारीरिक, मानसिक और सामाजिक, फिजिकल, मेंटल एंड सोशल। लेकिन एक चौथा भी जुड़ गया है इसके अंतर्गत, आध्यात्मिक, स्पिरिचुअल। ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, डायनामोमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? आप सबको पता है डायनामोमीटर स्ट्रेंथ को मापने के लिए यानी कि शक्ति को मापने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, शरीर संरचना का अध्ययन है, the study of body structure. जब भी स्ट्रक्चर की बात आए तो वहाँ पे शरीर रचना विज्ञान यानी कि एनाटॉमी हो जाएगा। जब भी एक्टिविटी यानी फंक्शंस की बात आए वहाँ पे शरीर फिजियोलॉजी हो जाएगा। जब भी मोशन की बात आए वहाँ पे किनसियोलॉजी यानी कि गति विज्ञान हो जाएगा। याद रखिएगा, जब भी समाज या समूह की बात आए वो समाजशास्त्र हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, जूडो के खेल में सबसे ऊंचा स्कोरिंग पॉइंट होता है। तो दोस्तों जूडो के खेल में यूको के लिए पाँच अंक, वजारी के लिए सात अंक, कोका के लिए आठ अंक एंड इप्पोन के लिए दस अंक दिए जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे ऊंचा स्कोरिंग पॉइंट होता है इप्पोन, याद रखिएगा। कोका के लिए पाँच, वजारी के लिए सात एंड यहाँ पे यूको के लिए पाँच, वजाई के लिए सात और कोका के लिए आठ, इपोन के लिए दस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि भारत में ट्रैक एंड फील्ड गतिविधियों को कौन नियंत्रित करता है? Who regulate track and field activity in India? तो दोस्तों वह करता है A A F I, amateur athletic federation of India, जिसका अब वर्तमान में नाम रख दिया गया है athletic federation of India, A F I. इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियालीस में बेंगलुरु में हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली है। एंड विश्व में इसका संचालन ट्रैक एंड फील्ड का कौन करता है? पूरे वर्ल्ड में करता है international association of athletic federation A I A A F, जिसका स्थापना उन्नीस सौ बारह में हुआ था विश्व एथलेटिक्स संघ की। स्टॉकहोम स्वीडन में इसका मुख्यालय था, बट उन्नीस सौ तिरानवे में विश्व एथलेटिक्स संघ के मुख्यालय मोनाको देश में स्थानांतरित कर दिया गया। और दोस्तों जो विश्व एथलेटिक्स संघ है, आई ए ए एफ है, उसका वर्तमान में उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में नाम बदलकर वर्ल्ड एथलेटिक डब्ल्यू ए कर दिया गया है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यहाँ पे आपको सुमेलित करना है। फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? आप सबको पता है मिल्खा सिंह को कहा जाता है। तो ए का टू हो जाएगा, तो ए का टू ए सी डी तीनों में दिया हुआ है। एंड इंडियन एक्सप्रेस जो है महेश भूपति और लिएंडर पेस को बोला जाता है, दोनों की जोड़ी को, तो बी का आपका डी फोर हो जाएगा। And Payyoli express PT Usha को बोला जाता है, आप सबको पता है, सी का थ्री हो जाएगा। एंड मास्टर ब्लास्टर बोला जाता है सचिन तेंदुलकर को, तो डी का वन हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, यह नरम ऊतक चोट है, this is a soft tissue injury. तो इंजरी के दो भागों में बांटा गया है, तीन भागों में, soft tissue injury, bone injury, joint injury. यानी जो बोन इंजरी और जॉइंट इंजरी होता है वो हार्ड टिश्यू इंजरी के अंतर्गत आ जाता है। जो सॉफ्ट टिश्यू इंजरी होता है वो पेशी, टेंडन, लिगामेंट में जो चोट लगती है उसे सॉफ्ट टिश्यू इंजरी कहते हैं। यहाँ पे जो रगड़ है हमारी त्वचा की छिल जाना, मोच जो है यानी कि जो स्ट्रेन होता है लिगामेंट की चोट है, खिंचाव यानी कि जो स्ट्रेन होता है वो टेंडन मांसपेशी की चोट है, ये सभी चीज़ें सॉफ्ट टिश्यू इंजरी यानी नरम ऊतक चोट के अंतर्गत आती है। तो ऑल ऑफ द एबव आपका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, कौन इंसुलिन की हरकत को उत्तेजित करता है और इसकी कमी से मधुमेह यानी डायबिटीज हो सकता है? यह पनीर, सीरा और हरी फूलगोभी में पाया जाता है। तो दोस्तों इंसुलिन की हरकत को क्रोमियम उत्तेजित करता है, यानी जब क्रोमियम नहीं रहेगा, कमी रहेगा बॉडी में, तो इंसुलिन को उत्तेजित नहीं कर पाएगा, इंसुलिन सही तरीके से नहीं बनेगा, इंसुलिन सही तरीके से काम नहीं करेगा तो डायबिटीज हो जाएगा। ठीक है, तो क्रोमियम जो है इंसुलिन को हरकत को उत्तेजित करता है और ये जो है पनीर, सीरा, फूल गोभी, हरी सब्जियों में पाया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, बैलिस्टिक प्रशिक्षण तरीका सबसे अच्छा प्रशिक्षण बढ़ाने का है। तो दोस्तों आपको पता है कि ballistic, static, dynamic and PNF method, ये सभी जो मेथड हैं ये फ्लेक्सिबिलिटी को डेवलप करने का विधि है, यानी लचीलापन यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी को डेवलप करने का, बढ़ाने का विधि है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, डबल फॉल्ट शब्द का प्रयोग होता है। The term double fault is use in. तो दोस्तों मैंने अपने वीडियो में डबल फॉल्ट को बैडमिंटन और टेनिस दोनों में बताया हुआ है, बट डबल फॉल्ट अक्सर ये टेनिस में प्रयोग होता है। ठीक है, डबल फॉल्ट शब्द ज़्यादातर इसको सही माना जाता है टेनिस में। डबल फॉल्ट शब्द जो है वो टेनिस में प्रयोग होता है। जैसा कि डबल फॉल्ट का प्रयोग टेनिस में होता है, टेनिस में खिलाड़ी द्वारा पहली सर्विस गलत करने पर दूसरा अवसर दिया जाता है। यदि दूसरा सर्विस भी गलत करता है तो उसे डबल फॉल्ट कहा जाता है तथा अंक जो है प्रतिस्पर्धी खिलाड़ी को दे दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, डेकाथलॉन के खेल में अंतिम स्पर्धा होती है। The final event in the game of decathlon. तो दोस्तों डेकाथलॉन के खेल में अंतिम स्पर्धा 1500 मीटर दौड़ होती है और प्रथम स्पर्धा 100 मीटर दौड़ होता है, जिसको मैंने डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, ट्रायथलॉन, पेंटाथलॉन सभी को मैंने डिटेल में ट्रिक के माध्यम से बताया हुआ है, जो आपको जीवन भर याद रहेंगे। तो एक बार जरूर उस वीडियो को देखिए कंबाइन इवेंट का, एथलेटिक्स वाले Playlist में जाकर के। डेकाथलॉन जो होता है वो पुरुषों के लिए होता है, तो टोटल इसमें दस इवेंट्स होते हैं, दो दिनों में पाँच पाँच इवेंट संपन्न होता है और इसमें चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट होते हैं। पहले दिन पाँच इवेंट में सौ मीटर का लंबा शर्ट पहन के ऊंची कद से चार सौ मीटर दौड़ा। मैंने ये ट्रिक बनाया हुआ है, सौ मीटर का लंबा शर्ट पहन के, यानी सौ मीटर दौड़ पहला इवेंट पहले दिन का, और लंबा शर्ट यानी लंबी कूद और शॉर्ट पुट, ठीक है, तीन इवेंट हो गया। एंड ऊंची कद से 400 मीटर दौड़ा यानी कि ऊंचा कूद और 400 मीटर दौड़, ये जो है प्रथम दिन के पांचों इवेंट हुए। दूसरे दिन का पांच इवेंट का ट्रिक है कि 110 मीटर का हर्डल लेकर डी पोजे 1500 मीटर दौड़ा। तो दूसरे दिन का पहला इवेंट है 110 मीटर का हर्डल, डी पोजे मतलब डिस्कस थ्रो, पो से पोल वॉल्ट जैसे जेवलिन थ्रो और 1500 मीटर दौड़, ये दूसरे दिन का इवेंट है। मैंने आपको ट्रिक के साथ बताया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, मोच, खिंचाव और कंडरा की चोटों की तुरंत देखभाल कैसे की जाती है? How is immediate care given by sprain, strain and tendon injuries. तो इस प्रकार के जो एथलेटिक्स प्रकार की चोटें होती हैं इसमें आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग किया जाता है। कौन सी पद्धति का? आर आई सी ई पद्धति का। रेस्ट, आइस यानी बर्फ का प्रयोग करना, सी से कंप्रेशन यानी दबाव डालना, ई से एलिवेशन हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बर्फ की गठरी का प्रयोग करके। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कूदते समय संपूर्ण टेक ऑफ के निम्नलिखित चरण होते हैं। Which are the following are the phase of a complete take off while jumping. दोस्तों यहाँ पे मैं उसका जो कूट होता है लिखने के लिए भूल गई हूँ, टाइपिंग करने के लिए भूल गई हूँ। तो यहाँ पे जब आप टेक ऑफ करते हैं सबसे पहले आप ज़मीन पैर को भूमि पर संपर्क लगाते हैं टेक ऑफ पर, ठीक है। तो क्या करते हैं आप, सबसे पहले पैर को ज़मीन पर खिलाड़ी सतह छोड़कर ऊपर उठने की प्रक्रिया करता है टेक ऑफ के दौरान, जिसका क्रम है पहले सबसे पहले भूमि में पैर स्पर्श होता है, उसके बाद पीछे की तरफ धक्का मारता है, ठीक है। यहाँ पे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम लागू होता है। तो पहले आपका भूमि स्पर्श होता है, यानी पहले आपका डी हो जाएगा, उसके बाद भूमि स्पर्श करते ही पीछे की तरफ धक्का मारेगा अब और आप आगे की तरफ जाएंगे, तो आपका धक्का सहन करना डी के बाद ए हो जाएगा। उसके बाद सक्रिय खिंचाव होगा, उसके बाद क्या होगा, सक्रिय खिंचाव होगा, बी हो जाएगा। तब उसके बाद आप जमीन को छोड़ देंगे यानी टेक ऑफ ले लेंगे, सी हो जाएगा। इस प्रकार जो भी कूट दिया रहेगा उसमें डी ए बी सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले भूमि स्पर्श होगा, फिर धक्का सहन करेंगे, खिंचाव सहन करेंगे, तब आपका चौथा होगा टेक ऑफ, यानी कि भूमि को आप छोड़ देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार डी ए बी सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कर्णम मल्लेश्वरी किस प्रांत से संबंध रखती हैं? तो दोस्तों आपको पता है ये आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है, संबंध रखती हैं। ये भारत की महिला भारोत्तोलक यानी वेट लिफ्टर हैं। ये ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला खिलाड़ी हैं। 2000 सिडनी ओलंपिक में इन्होंने कांस्य पदक भारोत्तोलन में जीता था। इन्हें वर्ष के उन्नीस सौ पंचानवे भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न में से किसके लिए भोजन का प्रमुख हिस्सा प्रोटीन होता है? For which of the following protein is major part of the diet. दोस्तों जैसे कि आपको पता है जो प्रोटीन होता है हमारे कोशिकाओं को टूटे फूटे तंतुओं को मरम्मत करने का कार्य करता है। यह शक्ति प्रदान करने वाले के लिए भोजन का प्रमुख हिस्सा है। प्रोटीन के प्रमुख स्रोत है जैसे मांस, मछली, फलियां, मटर, सोयाबीन, मूंगफली, दूध, पनीर, अंडे, सभी प्रोटीन के स्रोत हैं। और ये बॉडी बिल्डिंग फूड कहा जाता है, यानी कि मसल्स को ग्रोथ को बढ़ाते हैं, इसलिए शक्ति यानी कि स्ट्रेंथ बेस्ड स्पोर्ट्स के लिए प्रमुख हिस्सा होती है शक्ति प्रधानता वाले, इसलिए इसको बॉडी बिल्डिंग फूड्स कहा जाता है प्रोटीन को। जबकि सहनशीलता वाले जो होते हैं, एंड्योरेंस वाली चीज़ों में कार्बोहाइड्रेट्स की ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि उसमें ऊर्जा की ज़्यादा खपत होती है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, इनमें से कौन सी खिलाड़ियों की चोट एक कठोर ऊतक चोट है? Which are the following sports person injuries is a hard tissue injury. दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको कि जो शरीर के रचनात्मक दृष्टिकोण से चोटों को soft tissue injury and hard tissue injury में बांटा गया है। सॉफ्ट टिश्यू इंजरी जो पेशी, टेंडन, लिगामेंट की चोटें होती हैं, जैसे कि sprain, strain, contusion, bursitis, haematoma, synovitis, ये सभी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी के अंतर्गत आती हैं। जो हार्ड टिश्यू इंजरी हैं, जैसे हड्डी की चोटें एंड जोड़ों की चोटें, ज्वाइंट्स इंजरी, ये सभी आते हैं। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं जो स्ट्रेन है, टेनिस एल्बो है, स्प्रेन है, ये सभी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी हैं। जबकि आपका शोल्डर डिसलोकेशन, ठीक है, किसी अचानक चोट से या कठोर जगह गिरने से हमारे जो शोल्डर होता है, ह्यूमरस होता है, वो शोल्डर गर्डल से बाहर यानी शोल्डर की ह्यूमरस का सिरा सॉकेट से बाहर आ जाता है, इसी को शोल्डर डिसलोकेशन कहते हैं। ये हार्ड टिश्यू इंजरी के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, ओलंपिक शपथ की शुरुआत पहली बार कब हुई? When was the Olympic oath first introduced? दोस्तों ओलंपिक शपथ की शुरुआत 1920 एंटवर्प ओलंपिक में सबसे पहले हुआ। ओलंपिक शपथ और ओलंपिक प्रतीक चिन्ह तिरंगा झंडा एंड कबूतर छोड़ना, ये तीनों चीज़ें आपका 2020 एंटवर्प ओलंपिक में शुरुआत हुआ है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस सत्ताईस है कि इनमें से किसने अपने कथन में खेल के शब्द को मनोरंजन का यथेष्ट रूप कहा है? तो इस मनोरंजन खेल के शब्द को मनोरंजन का यथेष्ट रूप जॉन एच फिनले ने कहा है, जॉन एच फिनले ने। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, सबसे अच्छा अध्यापन का ढंग क्या है? The best method of teaching. तो दोस्तों जो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है इसमें दोनों तरफ सक्रियता, टीचर्स एंड स्टूडेंट्स, दोनों तरफ सीखने या सिखाने वाला दोनों तत्पर होगा तो बेहतर ढंग से सीख जो शिक्षा का उद्देश्य होगा वो पूरा होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, खेल में प्रतिभा खोज के लिए कौन सा कारक सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है? Which factor most important for talent discovery in sports? तो दोस्तों उसमें मोटर गुणवत्ता होता है। मोटर का मतलब होता है मांसपेशी की हलचल, गति, याद रखिएगा मोटर का मतलब मांसपेशी की हलचल या गति, ठीक है।
तो मोटर गुणवत्ता है। यहाँ मोटर अभिप्राय यानी मोटर न्यूरॉन से नहीं है। जैसे कि हमारे न्यूरॉन दो, मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है, sensory neuron, motor neuron, intermediate neuron. जो सेंसरी न्यूरॉन होता है, हमारे जो संदेशी होते हैं, सूचनाओं को हमारे मस्तिष्क या स्पाइनल कॉर्ड तक ले जाते हैं। वहाँ से निष्कर्ष करके जो मोटर न्यूरॉन होते हैं वो सूचनाओं को हमारे मांसपेशियों तक ले जाते हैं, जिसके कारण मांसपेशियाँ गति करती हैं। तो एक्शन पोटेंशियल आता है, तो जो कि मस्तिष्क तंत्रिकाओं के लिए प्रयुक्त होती हैं, ठीक है। मोटर गुणवत्ता जितनी अच्छी होगी हमारे शरीर की मूवमेंट्स, हलचल, उतना ही व्यक्ति द्वारा खेलों में प्रदर्शन, चुस्ती फुर्ती और सजगता की अधिकतम उपस्थिति के कारण उतना ही अच्छा होगा। इसलिए हम खेल प्रतिभा खोज के लिए देखते हैं कि इस बच्चे में कितना अच्छा मोटर गुणवत्ता है और उसको नहीं है तो उसको डेवलप करेंगे उस चीज़ को। क्वेश्चन नंबर तीस है, सर्किट ट्रेनिंग विधि किसके द्वारा तैयार की गई? सर्किट ट्रेनिंग जो है मेथड वाज डेवलप्ड बाय, तो इसको एंडरसन मॉर्गन ने उन्नीस सौ सत्तावन में तैयार किया था, ठीक है, एंडरसन मॉर्गन ने। और उन्नीस सौ सत्तावन में ये शक्ति सहनशीलता यानी कि स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को डेवलप करता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, किसी किस खिलाड़ी ने एक ओलंपिक खेल में सर्वाधिक व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड स्थापित किया है? तो which player is set the record of winning most individual gold medal in an Olympic games. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं माइकल फेल्प्स का नाम सबकी जुबान पर है। सभी आप लोग जानते हैं कि माइकल फेल्प्स ने अभी तक में कुल 28 मेडल प्राप्त किए हैं, 23 गोल्ड, 3 सिल्वर, 2 ब्रॉन्ज मेडल। उनसे पहले जैसे कि तैराकी में सबसे पहले जॉनी वेसमुलर का नाम आता है, जो 19 वर्षीय लड़का था, 1924 पेरिस फ्रांस में 100 मीटर व 400 मीटर फ्री स्टाइल में स्वर्ण पदक जीता था। बाद में हॉलीवुड में इसको टॉर्जन नाम से मशहूर हुआ। फिर दूसरी बार मार्क स्पिट्ज, जिसका रिकॉर्ड माइकल फेल्प्स ने तोड़ा। मार्क स्पिट्ज ने जो यूएसए का था और तैराक था, उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में सात स्वर्ण का रिकॉर्ड तोड़ रिकॉर्ड किया। फिर इनके सात स्वर्ण का रिकॉर्ड यूएसए यानी अमेरिका का ही माइकल फेल्प्स ने 2008 बीजिंग में आठ स्वर्ण प्राप्त करके तोड़ा। क्योंकि दोस्तों हर रिकॉर्ड तोड़ने के लिए ही बनता है, ये नहीं है कि ये रिकॉर्ड है तो ये रिकॉर्ड ही रह जाएगा, कोई और पैदा ले लेता है उस रिकॉर्ड को भी तोड़ने के लिए। तो माइकल फेल्प्स ने मार्क स्पिट्ज के सात स्वर्ण का रिकॉर्ड 2008 बीजिंग ओलंपिक में आठ स्वर्ण ला करके किया। इन्होंने अभी तक में 28 मेडल, माइकल फेल्प्स ने 28 मेडल, 23 गोल्ड, 3 सिल्वर, 2 ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इसलिए इनको मेडल विनिंग मशीन के उपनाम से जाना जाता है माइकल फेल्प्स को, याद रखिएगा, क्योंकि पूरा डिटेल में मैं नहीं बता सकती, लंबा वीडियो हो जाएगा, आप लोग देखेंगे भी नहीं, क्योंकि आप लोगों को चाहिए एकदम अच्छे अच्छे चीज़ें आपके जो मन को भाए, लेकिन जो मन को भाए उसी चीज़ को खाली करेंगे, आप कठिनता को नहीं स्वीकारेंगे, आप मेहनत नहीं करना चाहेंगे तो बताइए सफलता कैसे मिलेगी।
निम्न में से कौन सा शब्द वृद्धि को व्यक्त करता है? Which of the following terms express growth. तो दोस्तों ग्रोथ और डेवलपमेंट में यही अंतर है कि ग्रोथ, ग्रोथ जो को मापा जा सकता है जबकि डेवलपमेंट को मापा नहीं जा सकता। ग्रोथ जो है एक निश्चित समय तक होता है, जबकि जो डेवलपमेंट होता है, विकास होता है, जीवन जन्म से मृत्यु तक होता रहता है। तो दोस्तों जो आपका वृद्धि को यहाँ पे व्यक्त करता है लंबाई और वजन में परिवर्तन, हाइट एंड वेट, ठीक है। और इसके अलावा ये तीनों जो है वो आपका विकास एंड डेवलपमेंट के अंतर्गत आएंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, पेनाल्टी थ्रो शब्द किस खेल से संबंधित है? दोस्तों पेनाल्टी स्ट्रोक होता तो हॉकी हो जाता आपका, लेकिन पेनाल्टी थ्रो है यहाँ पे, तो पेनाल्टी थ्रो जो है आपका हैंडबॉल और वाटर पोलो यहाँ पे राइट आंसर दिया हुआ है। पेनाल्टी थ्रो हैंडबॉल सबसे अनोखा नियम यह है कि इसमें गोली को गोल गोली को बैक पास देने की अनुमति नहीं है, इसलिए जब भी कोई खिलाड़ी अपने कोर्ट में जानबूझकर गोली को गेंद बढ़ाता है तब भी प्रति, तभी प्रतिपक्षी को सात मीटर से पेनाल्टी थ्रो पर गोल करने का अवसर मिलता है। याद रखिएगा, हैंडबॉल और वाटर पोलो। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हॉकी में पेनाल्टी कॉर्नर के बारे में कौन सा कथन सत्य है? दोस्तों पेनाल्टी कॉर्नर के बारे में यहाँ पे सत्य हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी कि पेनाल्टी कॉर्नर लेते समय विरोधी खिलाड़ी डी के बाहर खड़े हो, हो सकते हैं। जो विरोधी खिलाड़ी है पेनाल्टी कॉर्नर ले रहे हैं तो डी के बाहर जो सोलह मीटर का डी एरिया होता है उससे बाहर खड़े हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस यानी इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, पेनाल्टी किक किस खेल से संबंधित है? Penalty kick is related to which sports? जितने भी शब्दावली में किक शब्द आए वो सभी फुटबॉल से ही रिलेटेड होंगे, एक ही पॉइंट है, ठीक है। तो पेनाल्टी किक जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। पेनाल्टी किक का संबंध फुटबॉल से है या कोई खिलाड़ी, यदि कोई खिलाड़ी ऐसा, कोई ऐसा कृत्य जानबूझकर करता है जो खेल भावना के विरुद्ध हो या नियमों के विरुद्ध हो तथा जिससे सीधा फ्री किक मिलता है, यदि बचाव कर रही टीम पेनाल्टी क्षेत्र में हो तो उस पर पेनाल्टी दिया जाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का पैंतीस क्वेश्चन। आई होप कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। और जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों, मिलकर हम लोग सॉल्व करेंगे, लेकिन रुकेंगे नहीं, ठीक है। रुकना जिंदगी नहीं है, रुकने का नाम मौत होता है दोस्तों। तो याद रखिए, जो भी आपके दोस्त सर्कल होंगे, फ्रेंड सर्कल होंगे, वहाँ पे ज़रूर शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।